Hello friends, welcome to Rain Bashera YouTube channel. कैसे हैं दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सऊदी अरब की कुछ इंपॉर्टेंट और भारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देने जा रहा हूं। जो लोग कंपनी में कफील के पास कहीं भी काम कर रहे हो या नए वीजा पर आने वाले हो, तो आप लोगों को इसमें कुछ छुट्टी को लेकर के बात बताने वाला हूं। जो लोग छुट्टी जाते हैं वापस नहीं आते, उनके लिए कुछ खास अपडेट है। तो कोई बहुत जरूरी जरूरी अपडेट है, लेकिन उसमें एक इंपॉर्टेंट अपडेट वो है कि आप किन किन अधिकारों से अपने आप स्पॉन्सर के ऊपर में केस कर सकते हो और उस केस को आप जीतोगे भी। लेकिन वो पूरा मामला क्या है, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, पूरी बात आप लोगों को यहाँ पर जान बताऊंगा मैं, और आप अच्छे तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक करके भाई का अपने सपोर्ट कर दीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, क्योंकि मेरे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। मेरा वीडियो कहीं पर भी देख रहे हैं, अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो प्लीज पेज को फॉलो कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब यहाँ पर जो सबसे पहला सवाल है, एक भाई का ये सवाल है कि सर मेरा जो है कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो चुका है और उसके बाद में मेरे कफिल ने यानी स्पॉन्सर ने मेरा छुट्टी लगा दिया। अब छुट्टी लगाने के ठीक 2 दिन बाद उस बंदे ने मेरा छुट्टी कैंसिल कर दिया। ऐसे में क्या उनको ये अधिकार है, अब मुझे क्या करना चाहिए? तो देखिए, अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो चुका है तो और छुट्टी भी लग चुका है, ठीक है, तो आप जाहिर सी बात है समझौता हुआ तभी आप छुट्टी जा रहे हैं, नहीं तो फाइनल जाते, ऐसे है ना। लेकिन अगर आपका वो छुट्टी कैंसिल करता है तो जाहिर सी बात है भाई उसको ये अधिकार नहीं है। ये सऊदी लेबर लॉ के थ्रू बताया जाता है कि उनका कोई अधिकार नहीं कि आपका छुट्टी कैंसिल करे। हाँ, अगर दोनों लोगों के समझौता के अनुसार कोई बात है तो इस पर आपका छुट्टी जाना तो कैंसिल तो है ही, हो ही सकता है। साथ साथ में अगर आप चाहें तो आप कहीं कफाला भी ले सकते हो, या फिर आप छुट्टी जा भी सकते हो, या फाइनल एग्जिट जा सकते हो, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट आपका जितना था उतना ही है। उसके बाद में आपके स्पॉन्सर का कोई भी अधिकार आपके ऊपर नहीं बनता है। तो यहाँ पर जो दूसरी अपडेट आप लोगों को देने जा रहा हूं, ये अक्सर लोगों के साथ में होता है। कुछ लोग अपने मनमर्जी भी ऐसा कर जाते हैं और इन सब चीजों से परेशान होते हैं, खासतौर से छुट्टी जाने वाले लोग। ठीक है, तो यहाँ पर जवाजात से किसी ने सवाल किया था कि सर मेरा अकामा जो है वो वैलिड है, ठीक है, लेकिन मैं जो छुट्टी आया था, छुट्टी खत्म हो गया, मैं जा नहीं पाया, और ऐसे में जब छुट्टी खत्म हुआ तो मैंने जब अकामा चेक किया तो मेरा अकामा भी खत्म बता रहा है। पहले तो अकामा वैलिड था, अब मुझे सऊदी अरब आना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, कैसे आऊंगा, इस पर कुछ राय दें। तो जवाजात का कहना है कि आपका अकामा जो है वो खत्म नहीं हुआ है, उसको खत्म कर दिया गया है। वो कैसे, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। उनका कहना है कि अगर आप छुट्टी जाते हैं तो छुट्टी जाने के टाइम पे जब टाइम उसका खत्म होने वाला हो तो आप ध्यान दीजिए, उसके छुट्टी खत्म होने से पहले पहले आप देश में वापस आ जाइए। अगर आप नहीं आते हैं तो जवाजात के तरफ से ही आपका अकामा कैंसिल कर दिया जाता है, यानी आपको फिर 3 साल के लिए बैन कर दिया जाता है सऊदी अरब में। किसी भी वर्क वीजा पर आप सऊदी में नहीं आ सकते हो, ठीक है। हाँ, लेकिन अगर नया कफिल, आपका पुराना कफिल जो है वो आपको नया वीजा निकाल कर दे तो उसी के नाम पर दोबारा से आप आ सकते हो। अब यहां से बहुत से लोगों का ऐसा सवाल हो जाता है यार आप लोग भैया ऐसी ऐसी बात बताते हो, ये वाला एजेंट बोल रहा था कि हम तुमको इधर से भेज देंगे उधर से भेज देंगे। तो जवाजात ने ही इस पर बताया है कि अगर आप किसी दूसरे वर्क वीजा पर आते हो फ्रॉड तरीके से, तो चाहे आप रोड के रास्ते आओ, चाहे फ्लाइट के रास्ते आओ, एयरपोर्ट हो या फिर चेक पोस्ट हो, यहाँ पर आपके इमिग्रेशन के दौरान में आंखों का और फिंगर का जो यहाँ पर फिंगर वगैरह होता है, इन सब चीजों को जैसे लगाया जाएगा आपको पूरा डेटा खुलकर आ जाएगा और आपको वहीं से वापस कर दिया जाएगा। तो ऐसी गलती ना करें, कोशिश करें कि अपने कफिल के ही उसी कफिल के पास से दूसरा वीजा ले मंगवा कर वहीं पर आए। तो दोस्तों जो बात आप लोगों को अब मैं बताने जा रहा हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खासतौर से सऊदी अरब में रहने वालों के लिए। अब चाहे वो नए वीजा पर आ रहे हों, चाहे आप यहाँ पर हो, ठीक है, तो उन लोगों का सवाल होता है मैं किन किन अधिकार से अपने स्पॉन्सर पर केस कर सकता हूं जिससे मैं ही जीतूं। ठीक, 9 ऐसे अधिकार हैं जिनकी वजह से आप केस कर सकते हो और आप जीत भी सकते हो। ये 9 अधिकार एकदम प्रैक्टिकली हैं, इनको आप अक्सर लोगों के साथ ये चीजें होती भी हैं। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा। जो पहला वर्कर का अधिकार है वो क्या है, यहां थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। इसमें बताया गया है कि सैलरी देर से मिलना, यानी देर से अगर आपको सैलरी मिलती है, यानी 3 महीने से ज्यादा हो जाते हैं, तो आप इस सूरत में केस कर सकते हो, केस जीतोगे भी। दूसरा यहां पर बताया गया है कि किसी प्रकार का दुर्घटना अगर हो जाता है और उस पर आपको मतलब आपकी सुरक्षा ना करना, अगर ऐसा भी होता है कि आपका कफील या कंपनी आपकी सुरक्षा नहीं कर रहा है, आपके साथ दुर्घटना हो गया था, तो आप भी इस सूरत में केस कर सकते हो। तीसरा जो आता है, आपको आपका फंड बोनस ना मिलना, ठीक है। और चौथा जो है, हर साल की छुट्टी का मुआवजा ना मिलना। अगर आप छुट्टी आपका क्लियर हो चुका तो आप छुट्टी जा सकते हो, ठीक है, नहीं जाते हो तो उसका मुआवजा बनता है, वो आपको मिलना ही चाहिए। और यहां पर अब अगर पांचवा है, अगर बीच में कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर रहा है आपका स्पॉन्सर, तो ऐसे में भी आप केस कर सकते हो, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट क्यों कैंसिल हो रहा है। पर इन सारी चीजों के लिए आपके पास प्रूफ होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। उसके बाद में सातवां जो है, सॉरी छठा जो है, अगर आप बीमार हो जाते हो उसकी छुट्टी काट ले या पैसा काट ले। मान लिया भाई आप काम कर रहे हो और आप इस दौरान बीमार हो गए, तो ऐसी सूरत में अगर आपका छुट्टी कट रहा है या पैसा कट रहा है, तो ऐसे सूरत में अभी आप स्पॉन्सर के ऊपर केस कर सकते हो। जो यहां पर सातवां है, वो कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाए उसके बाद फाइनल एग्जिट ना देना। अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया और फाइनल एग्जिट नहीं लगा रहा है बंदा, तो भी आप उस पर केस कर सकते हो, ठीक है। और यहां पर आठवां जो है, आप छुट्टी जा रहे हो या फाइनल एग्जिट जा रहे हो, उस पर आपको टिकट नहीं दे रहा है, तब भी आप अपने कफील या स्पॉन्सर के ऊपर केस कर सकते हो, ठीक है। रुके रहिए, अभी एक और है, फिर आपको इसका मैं तोड़ सही से बताता हूं और ज्यादा। नौवां है, अगर आप उससे ओवर टाइम काम करवा रहा है बंदा और आपको उसका पैसा नहीं दे रहा है, तो भी आप ऐसे सूरत में केस कर सकते हो। तो 9 ये ऐसे अधिकार हैं जिनके थ्रू आप अपने स्पॉन्सर के ऊपर केस कर सकते हो। इन केस के सूरत में आप जीतोगे भी जीतोगे, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत से लोगों का ऐसा सवाल होता है कि भैया कौन जाएगा केस करने, कितना दिन चलेगा, ये वो दुनियादारी। तो देखो भैया, रिस्क तो लेना पड़ेगा, ठीक है। अब इसमें कितना दिन लगेगा, क्या कुछ होगा, इस पर मैंने वीडियो बना रखा है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर आप देख लीजिएगा कितना दिन केस चलता है और क्या कुछ करना पड़ता है, पूरा डिटेल मैंने वीडियो बना रखा है, ठीक है। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर करना बिल्कुल से मत भूलिएगा। मन में कोई सवाल है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।